अच्छा लेक्चर मदे आपन बग्णा रहोत विद्ञान आणी तंत्रद्ञान यावर पन्नास प्रश्ण तुम्चा कड़ुन घेतले जातील सौल करोड ओके आणी आच्छा लेक्चर मदे खुप विशेश अशीजिके महीतिया है कि तुम्हाला मिडेल आणी पन्नास अच्छा लेक्चर मदे आपन विद्ञान आणी तंत्रद्ञान आणी आविश्या आला डीटेल मदे अभ्यासना रहोत आच्छी आपली टेस्ट नंबर तीन आए आपन पॉलिटी त्यांतर इतियास आणी आता है विद्ञान आची टेस्ट आए तर आपले आ चानल ला एक मैसेज आला आज सगाडी काल की आज तर यामदे शकुन तरह ताम्बे म्या मैनि के लिएला हाँ मैसेज होता यामदे त्या मनता इतकी साढ़े साथ चा जे आपले लेक्चर होते ते या कोरोना चा अभ्यासा लोकान त्यानसा मन लागतना होता पन विद्ञान सुरू आहे त्या मोडे त्यानना जाहे ते विशेश प्रेर ना मोटिवेशन आणि ही मिलते ठीका है तुम्चा खुप-खुप आबारा है MPSC लक्षय संपुर्ण टीम कड़ू असाच अभ्यास करत रहा ठीक है सगड़ श्रेय हे MPSC लक्षय YouTube चैनल कड़े जात आणि आपले आच्चा लेक्चर मदे तुम्चा स्वागत करतो MPSC लक्षय YouTube चैनल वरती तसेच ठीक है असेच तुम्चे अभिप्राय WhatsApp नंबर वरती पठुव शक्ता ठीक है आणि आपले चैनल चैनल स्केडियूल एक दा बगुन गया सकाड़ी दहा वस्ता दीपक पवार सर सीशाट गेता त्यांतर रूपारी दोन वस्ता दन्वीर सिंग राजपूस सर जाहे NCRT सिक होचा आणि त्यांतर रात्री साड़े साथ वस्ता है लेक्चर सुरू आहे ठीक है यहांदे आपन विध्ञान आनि तंद्रत न्यान आच्चा लेक्चर मदे बगना रहोत अन्यकेडेमी आप बदल तुम्हाला दोन मिंटात महाईती सांगतो आपने चानलों चे सुमित तक्टे सा डॉक्टर प्रिती रहोत मैं आनि मिस्वता अ जलातर मख सुरू करवे आपने लेक्चर ला आपने चानल ला लाइक सब्सक्राइब आनि शेर करायला विशू नका आणि पहला प्रेश्न है तुम्हा स्क्रीन वरती खालील पई कि कोणकोण्ट्या शाखान सा समावेश जयवत अंत्रत ध्ञाना मदे ब्रांचे सब बायो टेक्नोलाजी मदे जयवत अंत्रत ध्ञाना मदे होत वर्त तुम्हा वेड शुरू होते आत्ता तुम्हाल पटा पुड़ उत्तर कराये से हलो शकुंतला तांबे मैं धन्यवाद तुम्हा जो काई अभी प्राय आहे तो आमी शुरूवा तिला घेतला तुम्ही पाठाव लेला मैसेच स्वागत है तुम्हा जै श्रीपाटिल मैं ललिता मैं त्यांतर माधुरी जाधो मैं गुड़ी उनिंग ओल आफ यू गुड़ी उनिंग तुम्हा प्रश्नाचा उत्तर जैनी जैनी ओप्शन नंबर तीन दिला सेल त्या सरवान चा उत्तर रगदी बरोबरा है बगाया जैवत अंत्रद्न्याना ची जेशे शाखा है बाय टेक्नलोजी ची यहाँदे साइटलोजी ससुद्ध अभ्यास किला जातो तुम्हाला जै लाजी मुल्हा शक्क्य जाला है त्यान तर बीटी कॉटन ठीक है तर हे सुद्धा यह चसेग्जाम्पल है त्यान तर गोल्डन राइस आपन वगितला बाय टक्लोजी चाजाए तर याचा काई शाखाई एता तर त्यामदे सुश्मा जीव शास्तर साइटलोजी जैवरसा अन्शास्तर त्यान तर मालेकुलर बायलोजी आनि जेनेटिक इंजिरियरिंग यह सगड़ा गोच्टी यहां मदे एतात तर आपले लेक्चर मदे जेकाई नवीन लोक जुड़े लाए त्यानि आपले चानल ला सब्सक्राइब आनि लाइक कराया विश्रू नका बगातु 旭ाल अन्शास्तर शायकल जिए मासिक धर्म प्रकृर्वयय शायनेटिक गूट अचनल लुटे लोक त सम्पामोसली अचनल लुटेंचिसे कीड़ी का मेक्षणी यह सब्सक्राइब खाले प्रकृषणीज अचनल लुटेंची वह सब्सक्राइब विश्रूज यहां Central Transport SigPlay गुड इवनिंग अभिनास थोरात सर मिनास शेक सर जहिंद सुनिता गायकवार मैं रोहिच सर यान्य उत्तर दिले अप्शन नंबर चार त्यांच उत्तर अगदी बरोगर आहे अब करड़ हे चाराई होर्मोन समहत्वाचे आहे मेंस्ट्रोल साइकल मद शलीकल स्टिमिलेटिंग हर्मोन या पैसन या प्रक्रिया ची शुरुवाथ होते ठीक है दम तर लिूतनाइजिंग हर्मोन इस्ट्रोजन हा दान्या सरक्या है तो या पासों है सगड़ी प्रोसेस नियंत्रित के लिए जाते फॉलिकल स्टिमिलेटिंग हर्मोन एन मंजस FSH काय करतो हाँ ब्लस्ट्री मदे एंटर है तो आनि ग्राफियान फॉलिकल ची काय करतो डेवलपमेंट करतो ओहरी मदे ठीक है औहुरी मदे आनि तित इस्टोजन नमbern समग लाइत्रिट चरिट ओं एक यूट्रस वर एक वाल त्यार होते ट्यां थर प्रोजेस्टेरन हर्मोन एंटर होतो आनि प्रोजेस्टेरन हर्मोन मोण इनिभीशन होतो आणि breakdown of uterus जाहे यह lining पुर्ण ब्रेक होते जा मदे blood असत आणि यहा मदुन FSH अधर जाहे पुन्ना cycle मदे enter करतो त्यान तर luteinizing hormone काय करतो तर या मदे ovulation होता empty follicle मंज़स corpus luteum ची काय होते development होते आणि यह corpus luteum regression त्या पसों तयार होते ठीक है त्यान तर पुड़े भगुया आपन ओके science मला खुपाट जाते आज हे second question चुकले it's okay तुम्चा पुड़्चा जो आए उत्तराचा ओके तरहे तुम्हाल समझ लेला असेल पुड़्चा प्रिश्ण भगुया आपन आता हाँ हे आमदे वायू आहे आणि यहाचा रंग तुम्हाला ओडखायचा है वायू नहीं आए हाँ हे चुकीचा इथे दिलेला हे मनझे स्तंबब आणि स्तंबब अकड़े लक्षे दिऊ नाका इथा तुम्हाला ओडखायचा है कि कोंत्या गोश्टीचा एग्जांपल काया हे ओके जस्टार्ट जले बेजीटेटीव प्रोपैंगेसं मन्झे शाकिया प्रजनन हे यह उधारन काया है मुलक कायान मन्झे बड़िंग चर एग्जांपल काया है खंडी भवन फ्रेग्मेन्टेशन काया है आणि पुनणर जनन मन्झे रीजर vielesn चर एग्जांपल काया है याँ पर याखी कि कु आदित्य सर अंच उत्तर आले एक आणि या प्रश्णाच उत्तर एक अगदी बरोबर है या उरून तुम्हाला बडिंग वरून आणि रिजनरेशन उरून तुम्हाला उत्तर आलेला ससेल ठीक है तर पुनर जनन रिजनरेशन आपलेला माईता त्याच प्लानेरिया एक्जा से ठीक है और ती था एक नवीन जे शेप्τη आहे ती तयार होता से जिथुन ती तुटली ठीक है तर हे रीजेनरेशन से एग्जामपल आहे त्यां तर हाईड्रा है जाहे हे बर्डिंग से प्रेजांपल आए, बड़िंग, वाट इस बड, एक जार आहे, त्याला एक बड़ फुट्ट, मन्जे थोड़ा से होता, आणि त्या पासून एक जार आण थया पासून, त्या पासून एक जार त्यार होता सेल, त्या बड खाली पड़ूनकी वाद त्यालाँ अटेच वेजिटेटिव प्रोपागेशन मंझे शाकिय प्रजनन मंझे स्काय तर पानफुटी ठीक है आणि मुलकायन त्यांतर हे बगितला अपन आणि खंडिभन फ्रेग्मेंटेशन येचे जे एक्जांपल आहे त्या आहे स्पायरो गायरा ओके ओके सग्ड़ात अगोदर पाइक्रो में आमनी दिले हाइड्रा वरुन मिलते आंसर राइट त्यांतर बगा हे जे आहे वेजिटेटिव प्रोपागेशन हे सग्ड़ जाहे ते असेक्श्यूल रिप्रड़क्शन मदे येत मंझे अला इंगिक प्रजननना मदे हे प्लांट्स मदे होनारी जास्ती जासता एक क्रिया हे वेजिटेटिव प्रोपागेशन इस एनी फॉर्म आप असेक्श्यूल रिप्रड़क्शन ओकरिंग इन प्लांट्स इन वीच न्यू प्लांट ग्रोस फ्रम फ्रेग्मेंट या फ्रेग्मेंट पासून इतुन जर कट जरी जाला तरी एक न्यू प्लांट काई हो शकता ग्रोह हो शकता जाला अटेच के लाओ ग्राफ्ट यूनियन आणि हे व्रैप कराओ लगता कि वा वैक्स कराओ लगते ठीक है आर्टिफिशल ही सुद्धा जास्ते एचा उपयोग केला जातो त्यांतर बडिंग आए हाईड्रा मदे बडुन अजयी मी बगित ला जात twitter ब्लांट तयार जाला है बंड लाई प्रोजचर प्रोजेक्शन गया आरि ऊसुद्धा और सेक्शूल रिप्रोड़क्शन scholar टर्हा पुर्ण बडिंग चा ज्वा थे तो कंशेप्ट है तुम्हीं विश्यनी वण लबदा चांधा भिन तेंक यू आशुक पवाल सर्थ अमीवा मदे बाइनरी फिजन और मल्टिपल फिजन होता अगदी बरोबर ठीक है त्यांतर आता बगो आपन फ्रेग्मेंटेशन फ्रेग्मेंटेशन का यसत तर और और अर्गनिजम् देट आर् फ्रेग्मेंटेट रिजल्ट इन इच फ्रेग्मेंट ग्रोज इंटू एन इंडिविजल अर्गनिजम् आता हा फ्रेग्मेंट जरी तुटला असेल या पसुनी एक नविन तयार होईल या तुटला है याई पसुन एक तयार होईल आनि वर्चा तुटला याई पसुन एक तयार होईल याला फ्रेग्मेंटेशन असा मनता त्यान तर रिजनरेशन का यसत तर ये प्लैनेरिया ना फिटल होत यह रीजन्डरेशन होत तर हे रीजन्डरेशन पाई तुट्ल है, त्याला नविन पाई एतो का नाई एत त्यानां त्यानाङतर एखा द्या वेक्ति चा बोट तूट ल्यू त्याला नविन बोट नाई त्यानल्च था त्यानेया १ान एक महिस्पिजानाधा हो यहीपार इसरी खले टाशी एक्जांपल आए त्या मदे एकों चार मंदले असताथ आणी यापै की अशा कोनत्य मंदलास? अति रिक्ता मंदले मंज़े तुम्हाला माहीत है एक्सेसरी वर्ण सस्ताथ आणी अजुन कोन असता जी असताथ अ इंपॉर्टन्ट कि वा आपन जाला मनुशक्तो एक्सेसिव कि वा एक्सेसरी या मतेला बट डिवाइट के लेला है ठीक है तर या मदे तुम्ही सांगा तर या पर कि एक्सेसरी वर्ल्स कोनता है जो जो जवडा इंपॉर्टन्ट नहीं है पन तो पांट असतो ठीक है तर तो उत्तर बड़ोबर हाई तो आपसरक्ण मेंबर चाणर या उत्तरा कड़े वर्ट् sen बड़ो अथो इतकी है उत्तर्र रगधी बरऴणर हाए कालिक्स आनी करोला हा जो काई भाग हाए तो जिसेसरी वर्ऽ सा भाग है या मदे मेन पार्ट होत मस्तो कैलिक्स करोला मदे प्लांट चो जेकाई पेटल साहे त्या पाकड़या त्या नंतर त्या पाकड़यां चा खाली असलेला ते कवरिंग या सगड़या गोश्टी कैलिक्स आनी करोला मदे यताथ पान एंड्रोशियम आनी गायनोशियम हे मेन सेक बगह तर पेटल मंझे लाट इसका सका कर्व रैकड है खाल्यग शेक कर्वाग्य खो भागश्य कुआ पेष्चा भॉलाएं सेपल आ कर्विंग घर खो selbstरो आुटल आनि केलिक्स हे कशा मदे एता एक्सेसरी मदे एता ठीक है त्यानें तर अपलेला बगाईचा है दोन प्रकरचे वर्ल्स असता ठीक है या मदे जाहे एंडोसियम आनि गायनोसियम हे रिप्रड़क्टिव और्गन साहे जेकी मेन आहे ओके गायनोसियम मा जा पिस्टल सेता एंथर फिलामेंट एते जावर पोलन ग्रेंज जाहे ते ड्रॉप आउट होता स्था आनि एड्रॉप जाल्या मुळा काय होता स्था कि एक रिप्रड़क्टिव एक्शन घूड़नेते ठीक है स्टेमान आनि एछे जे एता स्टेमान हें आंडोसियम मा देता ओके येते सर् क्यालिक्स आन करोला आर एक्सेसरी ओर्गन्स और वाइल एंडोसियम और गायनोसियम और रिप्रेडेक्टिव ओर्गन्स अब प्लांट्स ओके त्यांतर इथा पूर्ण डिटेल मदे आए कि हीजी प्रोसेस आयती कशिगड़त अस्ते गायनोसियम मदे अपलाला भगो या आमदे एंटर होतात ओके रहाय पूर्ण अडोसियम और पेरियांत करोला आनी कैलिक्स आजो काई भागस्तो इथुन तर इत परेंत अचा याला पेरियांत असम अन्तर ठीक है करोला मंजे कंपोज आप पेटल्स आनी कैलिक्स मंजे कंपोट आप सेपल्स ओके त्यांतर फर पुलील पाईके काई होईल आता हां ही वागसे दिवस है पाईलिस्तिती युवागस होते एका ठीकाना पसन आवाज दिल्लै नंतर प्रतिधनी ही वागस आईकुए तो है पन तेज ते उलच अंतर आहे आनी ग्रुहीत धर लखीते उनाले चा दिवसात होते तर डिस्टन् तापमान जरी वाडला तरी प्रतिध्वनी आईको एल तापमान वाडला ना प्रतिध्वनी आईको एनर नाई एक आनी दोन यहां पर गी कौन तो उत्तर बरोबर है कि ओके कि थैंक यू अर्चना मैं कि अपले चाइनल चा तुम्ही पैड शब्सक्रिप्शन घेहोन गया है मनजे जेला आपन यह मंतों कि जाला आपन काय मंतों कि जॉइन करा कि सब्सक्राइब बट्ना चे साइडला आहे थे जर तुम्हीते मेंबर्शिप घेतली चैनल ची तर तुमहला यहां प्रतिध्वनी आणि चायनल ला सुद्धा थोड़ा फार सपोर्ट होई ओके या प्रश्णाच उत्तर तुम्ही तीन देता है आणि अगदी बरोबरुत्तर आहे तीन कापमान वाड़ा ना प्रतिध्वनी आवाज एत नाही ठीक है कापमान जर वाड़ा तरहा जो एको आहे तो एको एत ना समझात तरह ना तीन चार वीड़ा एको आट तरह एको आपन fatman one वाड़ा तरहा एको पहाए तना जासता आहा आणि पान्या खालून तुम्ही गिटार वाजा उता है ठीका पान्या खालून पान्या मदून तो आवाज जाएला खूप त्रास होईल कि वा खूप वेल्ड आगेल कारन ते कुल कंडिशन आए तीथा साउंद चे जे काई वेव जाय ते ट्यावल फास्ट होनार नाए स्लो ट्रेवल होतील कुलर कंडिशन मदे पन्मार्मन कंडिशन जर असेल ओपन ग्राउंड असेल तो आवाज खूप ठीका नीजव आहे तो पसर तो ठीक है एका जे ओपन ग्राउंड मदे ओके आदरता कमीन्स ठीक है असा है ते पूर्ण कंडिशन तुम्हाला लक्षात हाली नसेल तर याची तर ऐसीतर आवरून लक्षेत ग्या हामुलगा ग्राउंड वर्ख गिटार वांजाओ तो जवाहे ग्राउंड वर्गिटार क्लासिक्फिकेशन अन्द बेसिस ओफ इवैल्वीशन ओके इवालूशन ठीक है त्यांतर पद्धती चा अवलंब करून यान्ना प्रान्यांची वर्गी करन क्लासिफिकेशन आफ एनिमल के लिए यानि के लिए ओके यानि प्रान्यान से वर्गी करन मंझे इस क्लासिफिकेशन आफ एनिमल के लिए को नहीं ठीक है 17 तो 80 मिटर्स 18 मिटर्स मिनिममम दिस्टन्स टु इको राइट बट साउंड ची फ्रिक्वेंसी सॉलीड मदे जासता असते ना हां हे बारो बार आए ठीक है यह लक्षा ठेवा सॉलीड लिक्वीड गैसेश ओके सॉलीड लिक्वीड गैसेश या और एक प्रश्ना आला है कि कुंत्या माध्य मातुन साउंड जस्ति जस्त फास्ट रहा होलो तो तर सॉलीड मदुन सॉलीड मदुन सगड़ात फास्ट रहा होलो तो लिक्वीड मदु क्लासिफिकेशन अप एनिमल केला कशा चा बेसिस वर तर उतकरांती चा बेसिस वर उतकरांती चा आधार आवर ठीक है डाबलास जांस्की आनि मेर ओके नाव पन कुप कठी नाए तर अप्शन नंबर एक बरोबर आहे आनि लीनियस तुम्हालामा इता है यह वेक्ति ना बायनोमील नॉमेन् क्लियेचर दिला होके आता बायनोमील नॉमेनक्लियेचर मांजे काха है तर एकक घोष्टी ला नाव देने मेंगि फेरा इंडिका कशा चा नाव नाव है सांगा वर तैयानन तर हो मो सेपियन सेपियन मांसा चानावा है अश्यानावा देनाची जय काई पद्धत शुरू केली ती कारलस लीनियस कार लीनियस या वैक्तिने शुरू केली ये वैक्यम मादे वनसपत्ती चा लीनियस राइट तरही पुर्ण एवालेशन चे प्रोसेस आया असमाटळ जाता मानुस पहलाना वानार होता ममक्तिया मदे उत्क्रान्ति होत गेली मक्तों आता खुपच हे जाला है ठीक है आता तो कंप्यूटर वर बसतो है आनि एक इंटर मेंगो राइट राइट होमो सेपियन ओके मी बाइनोमियल से टाकेला विशरलो पुड़ा असिल थे ठीक है खालिल पे कि सत्ते विधान कुंत समा पृष्ट रज्जु प्रानेंच मंझे स्कॉर्डेट्च रुदय शरीराचा अधीरवाजुस मंझे स्वेंट्रल साइड लास ओके डॉर्सल साइड आता वेंट्रल आनी डॉर्सल यहां मदे थोड़ा फारस फरक है ओके आता मानुस असा भुबास तो तर याचा या भागाला रुदय अस्त का उत्तर नहीं सांगतो है आनी वेंट्रल मंझेच प्रानीज असा असे लाडवा तर याचा या बाजुस अ असा प्रश्णा है ठीक है तर या प्रश्णा चा उत्तर जानी दोन दिले अगदी बरोवर उत्तर आहे बगा समप्रिष्ट रज्यु प्रान्यांच मंझेच कॉर्डेट चरुदय शेर्राचा अधिर बाजुस मंझेच वेंट्रल साइड ला अस्त बरुबरा है आनी समप् अच्छा हे आहे बरोबर राइट डॉर्सल मंझे माक्चि साइड हाँ हे बरोबर आए ओके मंझे समप्रिष्ट रज्यु आपन कॉर्डेट चाहे ठीक है मानुस का आहे कॉर्डेट आहे आपले अधिर बाजुस आहे रुदय ठीक है कॉर्डेट मंझे का है कि जानना पाठीचा कना जनना असता त्याना कॉर्डेट समनना आपन जनरली ओड़कतो आणि आँचा मदे वेंट्रल साइड ला का इसता रुदय असता पन समप्रुष्ट रज्यु जेके प्रानी आहे नौन कॉर्डेट से आँचा शरिराचा जो आहे प्रुष्ट भागास मंझे डार्सल साइडला जे आहे ते असता ओके तुम्चा वीडियो समुराइपिन मी मागस रहा दे नेट्रुष्ट सा इश्यू है अगदी अगदी शुभम सर ठीक है पाठीचा कना असता राइट तर बगा नौन कॉर्डेट्स आनि कॉर्डेट्स मदे काई डिफरेंस है कॉलं जो है अपला पाठी शेकना हाना नौन कॉर्डेट्मदे नस्तो पन कॉर्डेट्मदे असतो चेंटल नर्वस सीस्टीमा इस शुटलिड आयड वेंट्रल ओके अनि हॉलो एंड डॉर्ष्ल CENTRAL नर्वस सीस्टीम कॉर्डेट्मदे असते हार्ट इस्प्रेजेंट इ मंज़ जे कॉर्डेट्स हाई, the anus is a posterior so no post annal tail, protozova, orthopoda आनि aynelida, हे काई example आहे non-corridates जे, आनि Pisces, त्यांतर aves, paksi, reptilia, मंज़ सर्पटनारे, आनि mammals, मंज़ जा मधे आपने तो तर हे को सगडे कॉर्डेट्स मधे एताथ, okay? आल मेंबर्स प्लीज लाइक प्लीज लाइक दिया लेक्चर ओके तैंतर भगा मी एक फोटो टाकला था तो ही डिलेड जाला खालील पाई के कोंत्या प्राणांची रचना गोलिया सममीत मंझे स्पेरिकल सिमेट्रिया है ठीक है स्पेरिकल वाट वी नौ अबोट स्पेरिकल स स्पेरिकल इस लाइक ओपन हालो स्ट्रक्चर ओके एक गोल तर आया स्पेरिकल मंझे पन पुर्ण गोल आय भर्यू गोल मंझे स्पेरिकल ओके तर कोना चींआ स्पेरिकल सिमेट्री उन फ्राग उंदीर सी अर्चीन कि आप ही कि नाहीं ओके option number 3 असो उत्तर एते पुजा जादा हो मैं अगदी बरोवर उत्तर आ है option number 3 C अर्चिन, C अर्चिन कसा असतो? गोल असतो आणि यह गोलिय सममीत, spherical symmetry आ है बेड का ची symmetry कशिया है, bilateral symmetry, ओके? आपन जर बेड काला कापला मधा तुन, तर तो bilaterally जो आ है, तो divide उतो उन्द्राचि symmetry bilateral आ है, बगा, त्यान तर radial symmetry कशिया है तर planes, मन्जे असा cut out जर के ला है, एका द्या plant सा जे तुम्ही असा एक तुमचा कड़े आ है, आणि यह ज़र अशे कट के ले आणि इकड़ून सुद्धा असेस कट के ले, तर ही जाली, radial symmetry तर बाइलाटरल सिमेट्री मन्जे हाजो का ये विंसु दिसतो है, यहला आपन बाइलाटरली डॉर्सल साइड ने कट के ले, यह ज़र जी एंटेरियर साइड, पोस्टेरियर साइड आणि प्लेन आप सिमेट्री का ये डॉर्सल आए, ओके, human मदे बाइलाटरल सिमेट्री असे अगदी बरोबर, कटेरी सी अर्चिन, ओके, काटेरी सीअर्चिन, सर उध्या इको घ्याल का, ओके, बिल्कुल, तर बाइलाटरल सिमेट्री ही असे, radial सिमेट्री मन्जे आपन ए स्पेरिकली मंजे स्क्रास मदे आनि मदात प्लस मदे सुद्धा कट करू सकतो तो अस तो एक स्पेरिकल सिमेट्री सा प्रकार ओके दोन बाग जाले तर ओके सर्वर आइट आले आता परेंद तो गुड आनि एक असा एक्जाम्पल आये हाँ वेक्तिलाजर असा कटाई केला हा हां असेमेट्रिकल आये हां कसा ही कट केला तो मीतर हां सिमेट्रिकल कट होत नाइ बाइलने एक पाय ब्यंगडेश ठीका नी जाता है कही एक पाय असा है आणवा आनि ये पंक्हाय असा थोड़ा से आणवी तिलवे आ पायला असा नाव है यां किळा है वेक्ष अधिवा त्यांतर इथेन मदे C2H6 मदे किथी सया सयूज, ओके, सहा सयूज, मन्जे कोवालेंट बॉन्ड अस्तत, तर जानना कोवालेंट बॉन्ड आनी आयोनिक बॉन्ड काया अस्तत, तर नहां प्रश्नास उत्तर हील, सहा साथ आट नौ, ओके, राडियो सिमेट्री स्टार फिश, ओके, के, के, सापा चे नहीं होद बाब, सापा चे हूँ शक्त, पन शिप्टी बारी पड़ू शक्त, ओके, एक डा सर्च करून बाका, ठीक है, तर उत्तर जानी जाननी, आप्शन नमबर दोन दिले, त्यान सो उत्तर बरोबरा है, C2H6, C2H6, जर आपन मोकड केल, तर आपलेला किती कोवाइलन बॉंड या मदे आड़तील, कैन यू इमेजिन, तर समझा आपन कट केल, ओके, जस्ट भी फोकस अन इट, ओके, ओन द स्ट्रक्चर अफ इथेन, आता या मदे आपन हाइड्रोजन ची आपले गड़े सहा आहेत मॉल लेला है बगा, तुम्ही एगदा चेक करू शकता पुन्ना एगदा तुम्ता समुर्द आखो तो है, C2H6 स्ट्रक्चर आहे एथेन स, आणी बगा, हाइड्रोजन 1, हाइड्रोजन 2, second bond, third bond with carbon, third bond, fourth bond with carbon, fifth bond with carbon, sixth bond with carbon, and carbon-carbon bond, it's totally seven bonds, occur in the ethane, okay, okay, ethane is a molecular, ethane's molecular formula is C2H6, and has seven covalent bond, and one, which one bond is carbon-carbon bond, when we plus the six plus one, is totally, we get seven bonds, okay, and total किते आहेत मक्स, 7 bond आहेत, okay, 7 आहेत, okay, तर, option number 2, योग्या उत्तर आहे, त्यानों तर, covalent bond आनी, ionic bond मदे काई फरक असतो, तर, covalent bond is formed by mutual sharing of electron, mutual sharing, electron काई जाले, sharing जाले, okay, atom मदे, okay, तर, हे mutual sharing आहे, covalent bond, आनी, covalent bond जाहे, ते, तुटक हतात, तो, तुटू शकतात, okay, आनी, neutral particles मदे है आडलतात, पान, ionic bond काई असतात, खुब घट्ट असतात, कारण, यां मदे, हे कशानी त्यार जाले जाले तर, transfer of electron पसुन त्यारे जाले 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 जाले, तर, NaCl, okay, sodium chloride, हे चांगला example है, ionic bond सो, ये चाप bond हाखुब घट्ट बांड असतो, सवजा सवजी तुटत नाए, पान, hydrogen hydrogen bond, जाले जुल्डे ला असेल, तर, तो, cut हुशकतो, cut out हुशकतो, ते, अंतर, this bond, usually exists between metal and non-metal atom, ionic bond, now, metal, अनी, non-metal मदे आड़तात, sodium, is also metal, chlorine, is also metal, sorry, chlorine is not metal, sodium is metal, and non-metal, it can get compiled, okay, and we get a ionic bond, this bond is non-directional, it is always polar, and it holds charged particle of opposite side, no multiplication is observed, but in the covalent bond, bond is directional character, it may not be polar, it holds neutral particles, and the bond can be single, double or triple bond, हे covalent bond मदे अड़तात, आनी, no multiplicity, मंजे, या मदे multiplicity अड़त नाई, ionic bond मदे, okay, तर, हे, तुम्ही लक्षा ठ्थे हो हैचे, त्यानतर, इथे न स्ट्रक्चर आपन भगितल, त्यानतर, हे, covalent bond कशे असतात, इता बगुशकतात, तुम्ही, हा sodium, आनी, हा chlorine, okay, the electron moves from sodium to chlorine, electron, sodium मदला जो आहे, तो, chlorine क compiled structure जाहे, याने, काय होतो है, electron जेऊन, positive होतो है, आनी, chlorine काय होतो है, negative, एक electron जेऊन, आनी, positively charged sodium, and negatively charged chlorine, attract each other, and are electronically bonded together, okay, ते electronically काय होतात, bonded होतात, कारण हाँ, sodium positive जाला, chlorine negative जाला, positive negative, attracts, okay, आनी, electrons cannot be moved independently, का, independently, ते स्वता मुव होत नाई, hydrogen जे, त्यानना, मुव ते जावर आलानंतर होतील, atom from bonds, by sharing, त्यानी जर शेरिंग केली mutual, तर hydrogen पासुन, H2, HH, compile, तर तयार हो शकतो, okay, त्यानंतर पुल्चा प्रश्ना है, मौरिस या शास्त्रदन्याला, शैवालाचा जनक, father of algae मनतात, हेडविग या शास्त्रदन्याला, ब्रायलाजी चा जनक, मंजे, father of biology, असा मनतात, या पई कि कोन्त विधान योग ज्या है, ते तुम्हाला उडखाएट से, okay, निकेश सर, थोड़ सा, तुम्हें लेड़ जलेत, okay, रोहित आच्टे कर सर, अउगर्ना है, सोपज है, पुन्णा एकदा बागा, ठीक है, मागभून, okay, र्याप्रश्णाज उद्तर, जन्नी जन्नी तीन दिले, त्यांच उद्तर, अगदी बरुबरा है, ठीक है, तर मौरिस या शास्त्रत न्याला शैवालाचा जनक, father of biology असा मनतात, आता मौरिस, हे तुमाल फक्त लक्षाठ्थे वाचा है, मौरिस जन्नावाला तो शैवालाचा जनक है, शैवाल है नाव कुनी दिला, तर अपलाच वेक्ति जवडपाच्चा, कार्लस लीनियस या वेक्ति नेशे शैवाल नाव दिला होता, आनि हेडवीग याला ब्रायलाजिटा जनक, मनतात, यहुळा लक्सा ठीवाँ, कार्लस लीनियस या वेक्ति नेशैवालाचा शब्ध शरवात पहलेंधा, जो हे तो दिला होता, अलगी, स्वेडिस्ट बोटनीस्ट होते जुलोजिस्ट होते और फिजिशियन्स उद्धा होते और बायनोमियल नॉमेनक्लेचर दिला और यह आन्ना आपन कार्लसलिनियस ला फादर अप् अप् मोडन् टैक्जनमी मनों उडगतो जानदियं का कहला है, पुर्णा, वपूक्य कहला है, बाइनोमिली जन्तों मेरे लुट्चे कहला है, या मदे बागा, यह वो, 20 सेव़ेwegen यह हर्च ना हुआ, साइंटिफिक ना हुआ, विक्किवीस के रपिखेर यह नंतर होंमो से 근데 उप विक्विश वर्चे लियो के जीब्रा तृ और होमो सेपियन सेपियन और होंमो सेपियन फamed for humanौ धिन क्लें अलिस नेंडर्टल मैंस truth के अवके की je तैंधर। कारोलस्ट Ноês तेयां तोरा ता काई वायू आ हेट? येस तंबा मदे काई वायू आ हेट आनि iki फंबा मदे काई रंगा हेट यांचा चुमालया योग्या जोड़्या लावाएच् hiss हेलियं, एरगं जेनोर अनी नीयॉन हे काई वायू आ हेट यांचा रंग कोन ता हे? ते तुम्हा लोल खायचा लाल नारंगी हिर्वा जांबड़ा पांडरा ओके विचार करन उत्तर दें थैंक्यू सुनीता मैम है कि क्यों ढूनलमी हिस देंक्यू और ये प्राश्ना जा जानी जानि द्निल को अगती बरोबर उत्तर है जाइच्यू पांडरा रंग करें पांडरा रंग ठीक है रंग माजा कसा ओके तर माजा रंग काय मनतो है हेलियम माजा रंग कसा है तर पांडरा रंग है वाइट है एरगान काय मनतो है माजा रंग कसा है जामला रंग है जेनांचा रंग कोंता है तर जेनांचा रंग हिरवा है आणि नियांचा रंग कोंता है लाल नारंगी, हेलियम पांडरा, कशामद अस्तो हेलियम, सांगावर एकाद एक्जांपल, एरगोन कशामद अस्तो, त्या चारंग जामड़ा अस्तो, जेनाँ चारंग हिरवा अस्तो, आनि नियोन चारंग लाल रांड़ंगी, मन्जेस रेड अरेंज, असा नियोन चारंग अस्तो त्यांतर नियोन लाल रानंगी अरगान जामड़ा क्रिप्टोन निडास तो ठीक है जैनान हिर्वास तो हेलियम पांडरास ओके मला माई तो तो बट श्योर नो ते सो लेड़ दिला एंसर इट्स ओके ओके सोरी तो सिरियल आ है एक रंगमाजा वेगड़ा ठीक है अयोग्ये जोडी निवड़ा हीरा डायमंड ठीक है बल्ब मद यसतो ओके हीरा जो काया है डायमंड याचा बदल एक विदाना है शटकोनी प्रतलिया रचना मंजे लेयर्स विथ हेग्जानल अरेजमेंट हेडरोन थ्री डायमंस्टरल स्ट्ट्चर फुलेरीन याचा शटकोनी वा पंचा कोनी रचना होलोस्पियर विथ पेंटागोनल अन हेग्जागोनल स्ट्चर यापई की कुंती जोडी अयोग गया है ते तुमाला अडखा है चैंचा अकी अनस्थेश्या मद अस्त अरगन स्ट्चर यूबलाइट ओके कवान गिव में फास्ट अंसर फॉर्दिट विच इस दा रॉंग पेर या प्रश्णाच उत्तर जानी जानी ऑप्शन नंबर एक दिलाए तैंचा उत्तर अगधी बरोवर उत्तर आहे बगा इतफक्त अ आनी बव हे चुकी चे उधार ना हे जानी जानी एक उत्तर दिलाए तैंचा उत्तर बरोवर आहे अयोग गये विधान ओल्खायच उता ही जो आहे हा चतुष कोना तील त्रीमितिय रचना है, टेट्रहेड्रोन, okay, टेट्रहेड्रोन, okay, असा प्रकार्ज का इतरी स्ट्रक्चर, टेट्रहेड्रोन, आनि तो क्यूबिकल सुद्धा है, okay, डायमेंशनल स्ट्रक्चर, वाट इस डायमेंशनल, 3D, we know about 3D, 3 दायमेंशनल ठीक है, तुम्ही गूगल वर मैप बगता, 3D, त्यांतर 2D, 2D, we actually see on the TV, this is the 3D, and when we go to the cinema hall, और the movie, which has, movie 3D असते, ति 3D गौगल सापलला देता, त्यामेंशनल 3D देता, तर हेज आहे, हीरा, हाँ एक 3D आहे, ठीक है, 3D, आनि एक चतुष कोनिय त्रीमितिय रचना असलिला आहे, graphite हा, शटकोनी प्रतलिय लचना, मनझे, hexagonal arrangement आहे, आनि fullerene हा, शटकोनी पंचकोनी रचना, मनझे, hollow sphere, with pentagonal and hexagonal structure, okay, graphite हे, शटकोनी प्रतलिय रचना असते, okay, तर लक्षा अठेवा, tetrahedron, what is tetrahedron, this is tetrahedron, what is cube, घन, त्यांतर octahedron, that is actahedron, isocydron, this is isocydron, dodecadon, this is dodecadron, okay, and this is the diamond, graphite is composed of layers of carbon, that are arranged in six-member hexagonal rings, six-member कुंतिय है, hexagonal एक ring आहे, graphite मदे, आणि tetrahedron diamond cubical structure, कशा मदे आहे, eight atoms, तरते आहे diamond मदे, okay, अच्छा, केलो होता, त्यांतर पूल्चा प्रश्णा आहे, एक स्तंभा एक आहे, जा मदे, तुम्हाला animals दिले ले ले आहे, आनि एका मदे, अभ्यास शास्त्र, मनझे, study of, त्यांतर इकड़े आहे, ता येच्छ, तुम्हाला योग्ये जोड़े लावाएच, ठीक है, allotrop of carbon, graphite is a allotrop of carbon, okay, right, आधित्ते सर, हाँ, कोंती जोडी चुकी चे ये त्या सांगीतल, मक्ति यावाँ नी बहत त्याच उत्तर होता, आप्चन नमबर सेकंड उत्तर खुब कनफार्म ली आला, आणि अगदी बरवर उत्तर आहे, ठीक है, तर I think मला अट्टा हर्पेटलोजी ओरुन तुम्हाला उत्तर मीडाले, तर सरीश रूप, रेप्टाइल साहे, रेप्टाइल चे आप्व्यास आला काय मनतात, मायलोजी, आपने चा बद्दल अभ्यास लेला हे, ठीक है, मायलोजी, ओके, तर शेवाल, अलगी, अलगी चा अभ्यास आला काय मनतात, फाइकोलोजी, ओके, पेंसिल मदे रहाते ग्राफाइट, राइट, लीट, पेंसिल और अल, तर हे सगल जे होता, तर आता अपन बवि अलगी चा अभ्यास मन्जे फाइकोलोजी, ओके, शेवाल, फाइकोलोजी, तर अंतर अपसिसिक असिड, हे नैसरगी कृत्या अधरनार, वाल खुंटावनार, संप्रेरक हर्मोना हे, अपसिसिक आमला मूर, आरने व प्रतिन यांचा संसलेशनाचा दर कमी होतो, एपसिसिक आमलास तनाव, संप्रेरक, स्ट्रेस हर्मोन असाही मटल जात, या प्रश्नाचा उत्तर काय हे योग्य, ते तुमाला वळखाईसे, मसल स्वरुन सुद्धाल, राइट, अच्छा, ती नमबर चा ये तो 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 त्यावरुन तुमी ते उत्तर काटले, संगीता में अमना अलगी माहित होता है, रेप्टाइल सरपटना रहे, राइट, धन्यवाद मनिश्चर, या प्रश्णा चो उत्तर ऑप्शन नमबर चार आहे, मनजस काये, तर सगले विधाने योग्या है, एप्सेसिक अचिड, वट इस एप्सेसिक अचिड, एक एंटी जिब्रेलिन मनुन कांकरत, वट इस एंटी जिब्रेलिन, एक जिब्रेलिन नावाचा प्लांट हार्मोन जिब्रेलिन इस प्लांट हार्मोन, आणि जिब्रेलिन काय करत अस्तो जिक्णून प्रकाष्य तो त्या दिशेने प्लांट ची वट घळुनान तस्तो, आणि एप्सेसिक अचिड काय करता, है वाड खुंटाव तो, एप्सेसिक अचिड, नैस सर्गिरीते आडलनार, प्रोटीन यांचा संस्लिनस सा दर्ज आहे तो कमी होतो ठीक है यह योग्या है त्यांतर एपसेसिक आमला स्तनाव संप्रे रख मंझे स्ट्रेस हॉर्मोन असा ही मतला जाता है यह सुद्धा लक्षा ठेवा ओके थैंक्यू त्यांतर पूर्शा प्रेश्ण भविया तरहे एपसेसिक आमला चा एक फॉर्मुला है ओ डबल बॉंड बेंजिन रिंग त्यांतर त्यामधी सिगल बॉंड त्यांतर ओएच त्यांतर अजुन डबल बॉंड ओक्सीजन और डबल बॉंड हीड्रोक्सी ग्रूप इस टोटली बिन्द स्ट्रक्चर ओफ एपसेसिक आसिड आनि हे सीट डॉर्मंसी मदे सुद्धा महत्वाचे कार्य करता शूट डेवलप्मेंड मदे कार्य करता पन हे जवा एंचा मदे एंटर होता एपसेसिक आमला ABA त्यांतर आता अपली इंटरवल आनि इंटरवल नंतर जे काई हाले प्रश्न आप लेला रिवाइस कराया छे होते महत्वाचे ते आता अपन्ल रिवाइस करनला आहोते प्रश्न रिवाइसन्ह आ हे THेनक यू प्रवींस सर ठीक है? ओके, तर आता अपलेला संप्रे रख, हॉर्मोन्स आणी कारिय ओडखाईचा है, ओगजीन, जिब्रेलिन, साइटो काइनिस, आणी एपसेसी कामल, पाने कोमेजने, पेशी विभाजन, खोडाची वार, आणी पेशी विवर्दन, आता उत्तर हैसे आयला पाईजी तुमाला, कारण हाँ प्रशना आताज डिस्कत जालाए, ठीक है, अन्देन सेकेंडरी ग्रोथ होते, राइट, जिब्रेलिन ग्रोथ होर्मोन, सर तुम्ही खुपचान एक्स्प्लेन करता, असेस NCRT एक्जाम ओरिएंटेट क्वेस्चेन घ्या सर, प्लीज, ओके, अर्चना मैं, या और काम कराव लागे, ग्रेप स्वर्ती श्प्रेट करता, अच्छे, आप्षन नमबर सेकंड असे उत्तर आले, सेकंड सेकंड आणे अगदि ब्रोवर उत्तर आये सेकंड, चार तीन, दोन, एक अगजीन चा काम काया सते रे, अगजीन काम असतो, पेशी विवर्धन, टेंशन नगा गिव जिब्रेलींचा काम करने कायासत तर खोडाची वाड करने ठीक है ओके तर हे खोडाची वाड करने महत्वाचा काम कशा चाहे जिब्रेलींच या हर्मोन च साइटो कायनिन काय करता पेशी च विभाजन सेल डिविजन आणि एपसेसिक आमला काय करता पानेंचा कोम मजन पाने जवा कोमेशत आतना तो पाना मदों जवा पानी कमी होता एच्टू ओ कमी होता वाटर कमी होता तेवा पानी कोमेशत पान कोमेशत आणि या मदे काय एंटर जालासत है पाने कोमसत तर या मदे काय जाल अग्जिन्स बद्दल आता मी तुमाड़ा थोड़ से चुकीज सांगितला माक्चा मदे कि सनलाइट चा द्वारे जिकाई जाड़ाची वाड होतास्ते अग्जिन्स या होर्मोन मुड़ा होतास्ते ठीक है औग्जिन्स इ्राइडिकेशन काज़ेस टर्मिनल बडट्टू पॉइंट टोवड्ट ट्वाड्ट थास्ता तर्शन लाइट काड़े ओके तरह हे निमक रोत असता ऑग्जिन्स या होर्मोन मूलो औके अणि शनलाइट प्राज़। जिब्रेलीन स्टेम इलोंगेशन साथी महत्वाचा कार्य करता, तर स्टेम इलोंगेशन साथी जिब्रेलीन महत्वाचा काम करता, तर स्टेम मंजे काये तर खोड, खोड़ाची वाड होन्या साथी जिब्रेलीन चाम महत्वाचा है, आणि एन्हांसेस इफ ऑगजिन प्रेज सोप स्टेम आंड रूट्स जो कई अपाइकल पाट आए स्टेम आनी रूट्सा त्या मध्या अधरत अपला एटो डॉल प्लांट्स रिश्टोर्स दर नॉर्मल ग्रोथ आनी जह कै बुटे सारा है त्या बुटके जह जहाड हंत अधर हम अगजिन आनी जिभ्रिल्लीन एक के लग क्यों आय हे हॉर्मोंस तेंचा मदे एका सुई दार ए कि वाक ओंते गुष्टी तो ंजर एंटर आउट के ले तर तेंची वाल हूँ शक्ते ठीक है त्या तर फंक्शन आप साइटो काइनिंस अधा साइटो काइनिंस अधा सेल डिविजन मदे महत्वाच कार्य स्टोमाटा विच णिस विच इन विच पार्ट स्टमाटा इस प्रेजन चैनल को सब्सक्षिन Cytocyanion आई पानाध सप्रेजन है या चामाध सब्सक्तिन निदे अल finely स्ट। एक जूल उर्जा मन्जे काय एक न्यूटन पर मिटर वन टेन डिस्ट पावर सेवन डाइन सेंटीमेटर टेन डिस्ट पावर सेवन अर्ग आणि वरिल पाई की सर्व योग्याहित काय है योग्यों स्टोमाटा लीफ राइट क्लोरोफिल क्लोरोफिल पिकमेंट असतो जा मोड़ी पानाला कुंता कलर है तो ग्रीन कलर आदित्य सरांच उत्तर चार अल है आणि अगदी बरोवर उत्तर आहे प्रैक्टिस तुमची लक्षात रहाली है सगडे उत्तर बरोवर आहे उर्जा एक जूल एक जूल इस इकवल टू 1 नीटन 1 मीटर 10 रस टुदी पावर 7 अर्ज ओके त्यान अंतर 10 रस टुदी पावर 7 डायन सेंटिमीटर ओके हे सग्ड जे एकक आहे ते सग्डे उर्जे चे एका जूल चाहे 10 raised to the power 7 urges and all newton per meter kilogram in mass and what is हे जे यसा unit आहे जूल हे कशा साथी आहे रिप्रेजेंट के लो जाता energy साथी energy count करने साथी जूल हे एकक वापर लो जाता capacity to do work capacity to do work and generate heat काय तयार करने heat तयार करने okay this is the example of it तैंतर मुल द्रवयां चा इलेक्ट्राणी स्वरुपा चा electronic configuration चा आधर है आवर्त सार्णी ची विभागनी चार खंडा मदे के लिए four blocks तुम्हाला माईत है यहां मदे yes pdf we know about that आणि खालील पाई कि यस खंडा मुल्द्रवय कोंतिया है यस ब्लॉक मदे एनरी मुल्द्रवय कोंतिया है hydrogen helium lithium sodium neon की potassium या पर कि कोंता उत्तर बरोबर है तुम्हाँ वेर शुरू होता है अत्ता ओके green color free pigment is possible for photosynthesis राइट राजर श्री मैं ओके calorie also used राइट राइट सभी के सभी लोग जो हमको जुड़े हुए है like बटन पर क्लिक करना न भूले जो काला बटन है like का थम का उसको blue कर देना है ठीक है आप करेंगे मुझे पूरा विश्वास अप्षन नंबर सेकंड असो उत्तर है आणि अप्षन नंबर सेकंड है उत्तर रगदी बरोबर उत्तर आहे इस यडून बाकी सर्व ठीक है नियोन सोडून बाकी सर्व हे जे सगड़ आहे है सपता अनि जान चाँ हीजख आ लितिय मुझे अपह ऌउज़न खर व्रूरोफान से विश्वा भीड्यä सर्व केियाय थेU नियोन कोंते ब्लोक मदे तो, नियोन जर भगीत लातर तो P ब्लोक मदे तो, ठीक है? अब नहीं है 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 फैलियम हाँ यह ब्लोक मदला चाहे लीथियं, बेरिलियम, सोडियं, मेगनेशियं, प्रोटेशियं, कल्सियं, रूबिडियं, सीरियं, शीजियं, बेरियं सग्ड़े जा घे अधे यह ब्लोक आएद तो, तैना तर लांथनाइड शीरिस आनि element मदे एते हेलक्षे थेवा P block मदे helium neon aragon halogen all about fluorine chlorine bromine iodine थे सग्ड़े एचा मदे एता P block मदे okay neon is a inert glass okay neon inert gases साहेथ आनी fluorine chlorine bromine iodine हे halogen साहेथ sorry for that 17 group elements and these are the 18 group element heli uh neon aragon krypton zenon renon okay neon हार राजवायू आहे का सर सांगा प्लीज neon राजवायू आहे okay मज़े जाला तो कोना चे element घेता ही नहीं आनी कोना पसुन घेता ही नहीं कुनाला दिता ही नहीं तो स्वता जा स्वता मालक है ठीक है पन हे जे fluorine chlorine bromine iodine आहे तर यहांना एकाची गरज असते ठीक है यहांसा पूर्ण octet complete नसतो ठीक है 27 मंजशका है 27 याला एकाची गरज आहे octet complete करना साथी तर ते सग्डे 17 ग्रूप elements असता ठीक है तर दावीव ला पाठ करूं घितले होते आमचा काड़े में ने ओके तर तुम्ही लक्षाट ठेवले नहीं ठेवले असेल तर तुम्ही याच उत्तर बरोबर दिले सल्मी बगितल नाई पन आई तिंक बरोबरत दिले ठीक है तर सिद्धान्त आणी शास्त्रत ने आंचा योग्ये जोड़ालावाई चे अनु सिद्धान्त कोनी दिला अनुप्रती कृती मजै न्यूट्यर मौडल कोनी दिल ग्रही अनुप्रती कृती मंझे प्लैनेटरी मौडल कोनी दिला ओप्शन साइड जॉन थॉम्सन डाल्टन नील भोर रुबर रुदर फोर्ड याचा उत्तर करा यह सोड़ा सा क्लियर करूंदे तो कारण है थुमाल दिसलना रहे बड़ सर हेलियम कसे था है हालोजन ग्रूप मोस्ट रेक्टिव ग्रूप ओके नियोन अर्गॉन रेडाउन जेनोन यह ड़िड़न टेक पार्टिव एनी रियक्शन मोस्ट लेन शोदलाव लाटेबल जा राइट हेलियम इनड़ ग्रास ना ओके सगड़े सपार्ट के लिए उते शाड़ेत लक्षात कुटर राइव था ओके थीग है अप्शन नंबर तीन अस उत्तर है आणि तीन हे उत्तर अगदी बरोवर उत्तर है ब अ कड ठीक है अनुसिद्धान्त अटोमिक थेरी कोनी दिलीले आहे जौन डाल्टन ने त्यांतर प्लम पुडिंग मोडल बद्दल आपलेला माहित चाहे ठीक है प्लम, वाट इस प्लम, वाटरल मेलन आपन त्या सटी त्या वेक्किने वापरल आणि तो वेक्ति कोन आहे तर थौंशन नावा चा वेक्ति आ जौन थौंशन प्लम पुडिंग मोडल एक रेट कलर चा एक अपलेला जोड ही आहे वाटर मेलन आहे तर्बूज आहे अनि या निगेटिवली चार्ज इलेक्ट्रान असमाटिला ठीक है तर तो वता जौंशन त्या नंतर केंद्रक्या आनि अनु प्रतिकृति ठीक है तर हे कोना घेतला है नील बोर याची ही थेयरी आहे आनि ग्रहिया अनु प्रतिकृति माझे प्लैनेटरी मोडल कोनी दिला रुदर अनु प्लैनेटरी मोडल कोना चा तर रुदर फोर्ट सरान चा ठीक है यह आकृति थोड़ेशी लक्षाट्यों प्लन्ट प्रुडिंग मोडल बाय थौंसन त्यांतर पुलिल घटना चे भौतिक बदल वा रासाइनिक बदल यात वर्दी करन करा दैहाच दुधाच दैहात रुपांतर फल परी पक्वो होने बान्याच बाश्पिभोन होने जठरा मदे अन्न पचने कपणे वाड़ा होने तुर्टी चा गढूल पानी स्वच्च्च होने भौतिक बदल आनी रासाइनिक बदल या मदे तुम्हाला लावाय चा या पईके कुन्त उत्तर बरो बराय थे ओड़काई से ठीक है खुब यूस्फुल लेक्चर आये सर एन एक्स्प्लानेशन पन खुब चान देता है थेंक्यू मनिश्रा थोड़ सर धन्यवाद आबर याहूत अप्शन नमबर चार असा उत्तर दिला आनी अगदी बरो बर उत्तर आ है कई फो कई आनी फो या सगड़ा जो गोश्टिया है त्या भावतिक बदल्याचा गोश्टिया है पान्याचा बाश्पिभवन उने पानी समुद्रातल असो की नदितल असो याचा जर भाश्पिभवन होता है तरहां मानुस घरून आन्तोए का कि यामदे कुनते आसिट टाकुन ह यह होता है बाश्पिभवन नाई होता है तरहे नाच्रली होते हाँ फिजीकल चेंज है भावतिक बदल आए तुर्टी ने गढ़ूल पानी स्वच्छ होने तुर्टी हे भावतिक गोश्टा है तुर्टी कोनी टाकली तरते केमिकल रियक्षन तो करतो है पन नाच्रली भावतिक बदल आए तुर्टी नार्मली पाने अमदे जर एडिशनली जाली एक गढ़ूल पानी असिल तर त्यामदे गेली तर तो एक फिजीकल चेंज है ठीक है कारण तुर्टी हे नैच्रली ओकरिंग एक केमिकल कंपोंड आए कपड़े वालने ठीक है कपड़े वालने यह सुद्धा एक भावतिक बदल आए आता वाशिंग मशिन लोकवा पर तत कपड़े सुद्धात वाड़े ततमन तत त्यामदे पण तो जो है तो आपन मैनमेड मंजे चला आपन आठिफिशली करतो है पण कपड़े वालने नैच्रली हाका एक भावतिक बदल आए रासा बदल आहे, जठरा मदे अन्न पचने, ही तर एक रासाइनिक अभी क्रियाच आहे, बगा, HCL नावाचा आहे, त्यान तर बाइल जूसेस लिवर चे, त्यान तर पैन्क्रियाटिक जूस, आनि या सगड जवा अपले अन्ना सुबत रियाक्ट होता, त्यवा अपलेला अन्न प ही रिवर्सिबल रियाक्षन आहे, आनि केमिकल चेंज इर्रिवर्सिबल रियाक्षन आहे, ही लक्षा ठेवा, ठीक है, आनि केमिकल चेंज इस पर्मनेंट चेंज, इस टेंपररी चेंज, ओके, केमिकल चेंज इस पर्मनेंट चेंज, एक दा पकलेला जे जाड़ा है, एक एक फरटाइल मंजे आपन जला काय मन तो परीपकव जालेला जे फ़ड़ा है तो पुन्ना नॉर्मल स्टेज ला यह उशकत नाई तो एक पर्मनेंट चेंज आहे पन टेम्परेरी चेंज कोनता है तर तो फिजिकल चेंज आहे फिजिकल चेंज बाश्पिभवन एकदा जाले तर बाश्पिभवन पुन्ना उशकत कि वाचे जालेला बाश्पिभवन आहे त्याला जर मधात जातान्न आडधण आला तर ते टेम्परेरी पन हो शकत अडिस्कलम हो शकत ठिक है याउन तुमाला कडल असल वाट इज फिज ällt पेपर टुक्णे तांतर मिक्सिम ग्रिय औन ग्रीन मारबल्स घरानश्योत जसस सफिस ट्राइटर्देच्छ में फिनेगरीन बेकिंग सोड़ा कैमिकल चेंज तेन्ग यू मैं थेंग यू सगनानता ठीक्ड घंग है सर मी सायन साथी लिवसेंट ची बूक रेफर करता है सब्जेक कवर होनार करते है सायनस साथी लिवसेंट बेस्ट आहे खुब जनवापडर दद आणि मलावड़ता एक हाई लेवल सायनस अपजा अब्वैस करना साथी लिउसेंड बेस्ट साहित, कदी बेस्ट है, ठीक है, खालील पाई कि आनी स्टेट बोड आनी अंसियाटी ला विश्रू नगा, ठीक है, तेतर बाप आयत सगड़ेंचे, खालील पाई कि हाईडोजन चा स्थमत आनिक, मन्जे आईसोटोप कोंता नाही, प्रोटेनियम, यह वरिल सर्वर आहे, यहापए कि कोंता अप्शन बरोबर है, तेतु मल सांगा इसे, कमेंट बोक्स मदे, अप्शन नंबर चार, अगदी बरोबर आहे, तरहे हाईडोजन चे सगड़े समस्थानिक आहे, प्रोटीनियम सुद्दा है, ट्रिटेनियम सुद्दा है, आनि ड समस्थानिक मंझे का है, समस्थानिक मंझे आइसोटोप, आइसोटोप मंझे जामदे सेम एटोमिक नंबर असतो, एटोमिक नंबर का है, तर सेम, त्यानन तर आइसोबार मंझे का है, जामदे एटोमिक मास नंबर सेम असतो, आइटोमिक मास नंबर आपन कशा ने डिनोट क तर Neutrons, Isotones, यह थोड़ो सा रिलेटेड वाट्ट है, तर यह अच्छा उरुन लग्षा ठ्यू शकता है, तुमी कि सेम नंबर अप नूट्रोंस मंझे आइसो तोन्स, आनि आइसो बार मंझे, सेम एटोमिक नंबर देडाज़ सेम, आसमिक नंबर आणि आईशो तोल्टोंस, अच्छा शकता है, तर आपन वर लिया तो, आँझे आप नंबर, आमी आटोमिक मंझे, इथे लीला जातो ठीक है 321 असा काई असुशक तो ठीक है आपन भगित ले आईसोटोप आफ हाइड्रोजन त्यान तर हे एक स्ट्रक्चर आहे अन्न पचनाची क्रिया गों़िलिलर फिल्ट्रेशन टुबख रियक्षिन अन्हीं ऑल अबॉट डैट तर पीसीडी कुठ़श्त । डीसीटी कुठ़श्त पीसीटी मधे कुंथिक्रिया होते तर सिलेक्टी रियाब्जर्प्शन जालाशा आपन ग्रोंविलिलर फिल्ट्रेशन अससुद्धा मन्त तो ही क्रिया डी सीटी म मदे पीसिटी मदे ओते आनी ये कलेक्टिटे टी ती शीक्रीशन म मता हुए अभी तो बस शुरूयाथ हुए फिक्यर अभी बाकि लेड़ा ओके शुबंसर नाइस ट्रिक ओके सेम अटमिक नंबर बड़ ड्यूटेरियम हेवी वाटर ओके स्यूक्सर अंगार है बस भाई त्यांतर बगा पुड़ सर ट्राइगिसलाइड अमीनो एसेड आनी मोनो सैकराइड करबो दके प्रोटीन्स आनी मेध यह तुम्हाला जोड़या लवाईचे नाइस ट्रिक शीतलमेंग हे थीक है अता अमिन अजिट आता अमिन अचिड है अर रोलेट टो वाट मोनो छिड आते टो आते रिलीड है प्रोल इंज रिलेट टो वाट अनREEड आते टो रिलेट टोट कर दो उन्यूंष धर आइस आइस एंड जाते त to the fats okay fats made amino acid we know about that there are four chains of amino acid two alpha chains and two beta chains okay and if the minor minor problem occur in any of the chain in alpha chain or beta chain alpha chain मदे जर प्रोले मदे प्रोले मदे प्रोले मदे प्रोले माला हुल्एक्राइफ्सनेर्ण HA. प्रोला है कार प्रोला क्या है कारईध्सनेर है कार्भो यह जदल खोलाइट क्या जद्कर मौदे इसे कर्मोदेह कर्भो हồngक्यर्ण ठीक है.. है कर्मोर्णा Commonwealth और the chemicals which are secreted by our system and they what they do ते काय करता तर अन्न जे काई प्रोटीन पचावनेची क्रिया ट्रिपसीन आनी पेपसीन हे घटक करता स्ता त्यान तर मेद, मेदा चा सगला जासत क्यालरी आपले बोडी मदे नाचिा क्रीं पाए यह घ्र का ம्यासा यह यह घ्र कारीय इस इनी प्रोटीन पसान किति कल्रेश भी सग्मरी म Battery किती कल्रIE छास है सुटक क्ल्रीन 4 तर 4 कल्रीज from 1 GRAM of protein and if from 1 GRAM of carbohydrate we also get 4 calories right so 9 calories from fats, 4 calories from proteins and 4 calories from carbohydrates, ok these are some questions and ठीक है, खालिल पई की हा रोग आनुवान्शिक नहीं मनतत, मदुमेह, कुष्ट रोग, उच्च रक्तदाब, या पई की नहीं, कोंता रोग नहीं है, ठीक है, एडिपोस्ट इश्यू, राइट, सभी के सभी लोग, सभी के सभी लोग, एक साथ, लाइक बटन पे क्लिक कर दीजे, जो ब्लाइक बटन है, उसको निला कर दीजे, जल्दी, ठीक है, ओके, लाइपेस फैट डाइजेशन, ट्रिपसीन प्रोटीन डाइजेशन, ओके, राइट, option number second अस उत्तराले आणि अगदी बरोबर आए कुष्ट रोग हानुआंशिक रोग नाही हाएका जिवानु मुले होतो ठीक है आणि त्या जिवानुचा नाव काया है mycobacterium lepris अस डिसीच चा नाव आए आणि त्या जिवानुचा नाव आए mycobacterium lepris अए ओके ठीक है लेप्रसी असा आपन त्याले इंग्रजित मनतो हा मधुमिया जो आहे तुमचा आजो बाला आसेल तर तुमाला हो शक्तो तुमचा मुलाला हो शक्तो मुला चा मुलाला हो शक्तो जेनेटिक है उच्च रखत दा बीपी आजिला असेल तर तुमचा पूर्चा नात वाला हो शक्तो तो कुठो नहीं हो शक्तो तर है मधू में आनी डाइबेटीज है आनुए अनुएंशिक आहे पन कुष्टरोग जो आहे तो आनुएंशिक नाहीं आए ओके त्यांतर बगा लेप्रसी और ट्कॉजज बाय माइको बैक्टिरियन लेफ्री औ केलो सर थैंक्यू त्यांतर पोलियो बद्दल काई विधाने अभ्यास आईची आहे पोलियो केवाड मानवावावदे संक्रमित होतो संक्रमित वेक्तिचा घसावा आतड़यमदे विशानु आढड़तत योग्य नसलेली चुकीची विधानो ओढ़खा चुकीची विधानो ओढ़खा यहां पई कि चुकी से विधान एक नाही आए ओके दोनी विधान काया है बरोगर आहे ठीक है अप्शन नंबर थर्ड कोनी कोनी दिला है शुबम सरान्नी दिला है त्यान तर अजुन खुब जनननी दिला है पोलियो माइलेटेस ओके है रोगात्य नाहीं पोलियोस पोलियो हां के वड नवाम अढ़े सो तो कदी घुद्रया मदे पाईला अदो नाए पायला नक्त्रत्रया मदे भगितला पोलियोो काय करतात है आप लेला आपन का लैक सद्न का लाइन तच नावा एण पैरल आप्रलाइज okay पैरलिस करतात Okay हाव वाय॥ हाहे थै काय या वायर जा नाव तर या वायर याव नाव है ओके प्रिवेंट, वैक्षिन उस टू प्रिवेंट फिर्वेंट पोलियो माईलेटीश तरह रोगा चुनावा है, पोलियो वायरस या वायरश चस नाव पोलियो आहे, जो बी जा सापन कोरोना हाई डिसीज नहिए, गोविट नाइन्टीन डिसीज आहे, पण लोको काय मनता है, ग रोग आहे ठीक है तर्यावरुन लक्षा ठेवा ठीक है ओके स्रामा या लेक्चर मुड़े कॉन्फिडेंट या एला एक्जाम क्रैक विल थेंक्यू प्रियम का रेंके मैं आनि ही लेक्चर कंटीनु रहातील ये तो बस शुरुवात है पिच्चर अभी बाखे लाल रखत पे आर भी सी या या बददल खालील विधाने अब्वेशा या पेशीन नास लिूको साइट असा मनता या पेशीनटी निर्मीति अस्ति म ज्जा मधे अस्ति म ज्जा मंझे कैस बोन मैरो आनि या पेशी मंधे एक 1 and half मंझे half पेशी RBC अस्तत मंझे एक द्वशान्स 1 upon 2 पेशी RBC अस्तत एकोन पेशी पाई की एकोन पेशी मंझे का है तो आमोदे plasma WBC RBC आलेट सगड़े ठीक है plasma नहीं है नर ठीक है पेशी फक्त यह नर WBC RBC पाई की 1 and half percent जास्तर RBC अस्तत मंझे तर कुन्त विदान बरुबर है ठीक है शालक एन सेबिन चिल्लस दिली जाते राइट अफ्रेक्स नर्वस सिस्टिम राइट एकोर्डिंग टु डबली एचो इंडिया इस नाव पोलियो फ्री राइट अधित्य हो डेलियस्त एंटेरो वाइरस पोलियो चा ओके तो र्या पेशनाज उत्तर चार उत्तर आहे केवड ब ठीक है या पैकी कुन्त विदान बरुबर है फक्त ब विदान बरुबर है या पेशिनना ल्यूकोसाइट नाई मनत मित्रान्नू या पेशिनना आपन इरित्रोसाइट मनतो आर्बिसिनना इरित्रोसाइट असा मनतो आपन आपन ल्यूकोसाइट कशाला मनतो डबल्यू बिसी ला वाइड बलड सेल ला पांडरा रक्त पेशिनना या पेशिची निर्मिती अस्ति मज्ज मदे होते बोन म्यारों मदे होते, बरोबर है, एकुन पेशिन चा एक द्वशांच पेशी आर्बिसी असते, चुकी चे विद्धान है, ठीक है, पगुया काया है आर्बिसी, आणि आर्बिसी काय करता असते, तर ओक्सिजन कैरी केला जातो, आपले प्रत्तिक सेल परेंत, ठीक है, आण रेड ब्लड आहे, ठीक है, रेड ब्लड सेल, जास आर्बिसी, ठीक है, आणि परमिट्स टू ट्रांस्पोर्ट अप्ड ओक्सिजन, आण कार्बन डायक्स ओक्साइड ऑल्सो, ओके, हीमोगलोबिन असाइड दब बिंग अप ट्रांस्पोर्ट मॉलिक्यूल मनुन काम करतो आणि हाँ एक पिग्मेंट आहे, आणि याचा मोलस आपले अर्बिसी ला, लाल कलर जो एतो है, ठीक है, लाल कलर आपले अर्बिसी ला, तो हीमोगलोबिन मनु मुले जेतो है, ओके, त्यांतर बगा, लाइप स्प्यान कायास्तो अर्बिसी चा एक्षे वीज दिवस, डब तदी, imagine के लाए, हेतर फक्त पर क्यूबिक यम्यम आहे, मित वाला मागी सांगितलो होता, कि हे फक्त पर क्यूबिक यम्यम आहे, टोटल किती बलड असेल आपले हुमन बोडी मदे, कदी विचार के लाए, सांगाबरों एका दजन सर्च करून, कि आपले टोटल बोडी मद किती लिटर बलड आहे, किती लिटर बलड असेल, जर एका क्यूबिक यम्यम मदे, पाच मिलियन आर्बीसी आहे, तर टोटल बलड मदे किती आर्बीसी आसेल, ओके, आणि ये बाई कॉनकेव शेप चासता, ठीक है, बाई कॉनकेव शेप मनजे, असा शेप, ओके, त्यांत क्लोटिंग चीजे आपली प्रोसेस है यहां मदे प्लाज्मा जे प्लेटलेट्स है यहां चा जस्ती जस्त यूज होतो ओके थ्रम्बुसाइट्स अन आल देट अपन त्या और एनर चाहोते तर एक वेक्टी माइनस 0.5 डायप्टर शक्ती असनेर भिंगा चा चश्मा वापर तर त्याने वापर लेले भिंगा चा प्रकार वा दृष्टी दोष्ट कनुक्रमे सांगा माइनस मदे आहे मंजे कुंता असेल मागो तुमा सांगितलो ओके पन्नास पाच लिटर ओके 5 लिटर पन्नास लाग क्युबिक यम्यम ओके पास ते सहा लिटर ब्लड ओके तर बग यह चार पाइंट पास लिटर ओके न्यूक्लिस shooting a आर्दीस सिमंदे बरोबरा है पन कामल यह है अपוग आठे उन्टा अपवगा आए उन्टा चार्वी डिसी मदे यह है ठे दाने अस्तथ जालास तुमिह का मंता नूक्लिस कि वहां आपन त्याला यह मंत हो मत शली क्र ग्रैनिूल्स, ओके, ग्रैनिूलर, ओके, वेट च्या 8% ब्लड आहे आपले बोडी मदे, या प्रश्ना चो उत्तर आप्शन नमबर सेकंड, अंतर वक्र भिंग्र आणि निकट दुरुष्टिता, हा रोग जो आहे त्या वेक्तिला असेल, दुरुष्टि दोस असेल, त्या जो रोग आहे, तो रोग कुंता असेल, निकट दुरुष्टिता, मन्जे स्मायोपिया, परसन कैन सी नियर्बाइ ऑब्जेक्स, बट नाट फार अवे ऑब्जेक्स, त्या वेक्तिला जवल चा गोश्टि दिस्तिल, पन दुरुष्टि दिस्नार नाही, नार्मली, आज व आपला फोकस असतो, तुमाल दाखो ती प्रोसेस कसी असते, पन बहीर वक्र भिंग मन्जे हाँ बाइकॉन के वसतो, कॉन्वेक्स लेंस असते, ठीक है, आणि या दुर दुरुष्टि चा नावाचा त्या मोळे रोग होतो, हाँ वेक्ति फार अवे ऑब्जेक्स याला द आपलेया डोलैा वर है तो लाइट है तो, लाइट आला नाणतर काये होता, तो आपलेया रेटीना वर पड़तो, रेटीना वर चा महागे, रॉट्स अनि कोन शसतत, जे अपलेयाला काय प्रवेट करता? एक कलर प्रुवेट करता? अपलेया वर जी कई िमेज एंकर होते, त्यान अंतर हे जल नॉर्मल आयेचु त्यान तर नियर साइटेट आये मंजे यामदे जाला दूर निकट डुरुष्टिता जला अपन मनतो मायोपिया नावाचर हो यामदे इमेज ट्रांस्मिट पुर्णा रेटिना और होतास नाई त्याचा आगोदरत हा जो लाइट है तो एंटरंट हुन जातो पन यामदे आता हा दूर दुरुष्टिता नावाचर हो गया यामदे दूर जातो ठीक है रेटिना और पड़त नाई पन दूर जो आहे तो लाइट एंटर एंटरप्ठ होतो ओके तर हे फास साइटेट ने आन ठीक है आता हे रेडियो लेगरीचा है या फिजिक्स मदे सद्ध्या जावने आपन तर हे पन आपन बगितल ही बगितल आपन तर आच्चे साथी आपन यहवड़ाज भगू फक्त टिंडाल इफेक कोंत्या कारणा मुडे घणू देतो ते सांगुंद्या प्रकाशाचा अ अपवर्तन प्रकाश अर्च विकिरन प्रकाश अर्च अर्च परावर्तन की आपई की नहीं टिंडाल इफेक बदल सांगा सिलियरी मसल्स यूज़ फॉल कॉंट्रेक्शन एंड रिलेक्सेशन आप प्यूपिल राइट ओके सिलियर मसल्स ओके रंगशंकू रॉट्स अन कोन ओके हाजो आता खोकला आला होता तो खई असा वंजे ओरिजनल खोकला नहीं है ठसका मनता देला ठीक है ठसका अप्शन नंबर दोन अगदी बरौवर उत्तर है स्केटरिंग आफ लाइट प्रकाशाच विकिरन टिंडाल एफेक्ट चोंत कारणा है स्केटरिंग आफ लाइट अगदी बरौवर टिंडाल एफेक्ट सल्यूशन मदूंजर गेला तर तो दिसत नहीं पन एका द्या सब्सक्राइब करता प्रेंग अहुंच अबुके सलेशन अल्सक्राइब के ZOO edible पार्टिकल्स से ऊचेल एक सोडियंघ dengan सोलीचन यह सोल्युशन आशल याम मदी तो लाइट डिसल्यू इसलो टिकेस स्काटर होतो है पर यामोदidé प्रोसेस जासता,क्ते एनर्जी गिव आउट करताती तर स्राउंडिंग लाँ,- आनी एंडो थर्मिक प्रोसेस कायद करतातो तक्तर एनर्जी एब्जाब करतात कि वाड़ सा communic करता िडेल्टा k एच्यकजश फोड़ ससे फयाइस्ट और सम्कूर्ठ मेदामले जासता, सम्कूर्प्त मंझे स्टिरेटट अधे टेम्क नातवरा धानेता. पण अन्सॉरीटटेट फैटी अशिट जा है वनस पति रूमेदार टेम्क नातवरा धा सते रखता तो तुमाला दिस्क्रिप्टिप्शन बॉक्स मदे मिड़ो जाएं रहा है अनि लाइक कर आला विश्रू ना कर ठीक है लाइक सब्स्क्राइब शेर तुम्ची जबाब दरी ठीक है आच्छा साथी यह व्लाज बगुया है ठीक है गुड़ नाइट अल अफ यू लेक्चर जा टाइम है साड़े साथ वास्ता जा ठीक है थैंक यू इकोनोमिक्स ओके उज़ा जाद हो मैं ठीक है आणि आपले चाइनल ची मेंबर्शिप सुद्धा घ्याला विश्रू नका लक्षा ठेवाल ओके इकोनोमिक्स ओके बर बगुयात काय होते